Hi guys welcome back to another video of question for you I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में। एंड गाइस pi network को लेके बहुत सारे लिटरली बहुत सारी खुशखबरी और बहुत सारे एक्साइटिंग अपडेट्स आ चुके हैं। अभी हाल फ़िलहाल में pi network के जो दो फाउंडर्स हैं, उन्होंने दो आर्टिकल पोस्ट किए हैं अपने बारे में और उसके साथ अभी pi network का क्या प्राइस है इंडिया के अंदर। हाँ दोस्तों, क्या प्राइस होने वाला है इंडिया के अंदर, क्या ट्रांजेक्शन चल रही है, उसके बारे में आज की वीडियो के अंदर आपको पता लगेगा और आप सभी देखने के बाद शॉक हो जाओगे कि pi network का प्राइस इतना हाई कैसे मिल रहा है। और उसके साथ साथ pi network के जो भी प्रोडक्ट्स हैं, उनकी डिलीवरी स्टार्ट हो चुकी है इंडिया के अंदर भी और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर, उसके भी मैं प्रूफ्स दिखाने वाला हूँ आप सभी को। और बहुत सारे जो pi network के प्रमोशन है, वापस तेज़ी से स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत सारे पाइनियर्स ऐसे हैं जिनको अभी भी केवाईसी को लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। किसी को स्टेप्स में प्रॉब्लम आ रही है, किसी को स्लॉट्स नहीं मिल रहे, वो सारी चीज़ें आप जानने वाले हो। और आखिरकार कब तक देखने को मिलेगा आप सभी को pi network का ओपन मैनेज, ये क्वेश्चन आप सभी के मन में बहुत ज़्यादा घूमता रहता है, तो उस चीज़ को भी आज के वीडियो के अंदर प्रॉपर क्लियर करने वाले हैं। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि pi network के फाउंडर की तरफ से है और ये हैं डॉक्टर चेंडायो फैन और ये हेड ऑफ प्रोडक्ट है, मतलब कि बेसिकली जितने भी प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं उन सभी चीज़ों को ये देखती हैं। और यहाँ पे इन्होंने अपनी जो पीएचडी कंप्लीट की है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से की है और उसके साथ एंथ्रोपोलॉजिकल साइंसेस को इन्होंने पढ़ा है। इसके अंदर बेसिकली ह्यूमंस के बारे में पढ़ा जाता है, उनके बिहेवियर्स के बारे में, और इसी के अंदर आता है कंप्यूटिंग के बारे में, जहाँ पे किस तरीके से टेक्नोलॉजी के बारे में आप सभी को अवेयर किया जाए, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रिप्टो करेंसीज को प्रॉपरली नहीं जानते या जानते भी हैं तो किस तरीके से प्रॉपर यूज़ किया जाता है, तो सिंपल वे क्या है उस चीज़ के बारे में यहाँ पे इन्होंने बताया है और उन्होंने इस चीज़ के बारे में बहुत अच्छे से डीप में पढ़ाई की है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ओके, अब हम चलते हैं दूसरे एज अ फाउंडर की तरफ, जो कि हेड ऑफ टेक्नोलॉजी है। इन्होंने बताया है कि इन्होंने भी अपनी जो एजुकेशन है वो भी स्टैनफोर्ड से करी है और इन्होंने जो पीएचडी करी है वो डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस के अंदर करी है, मतलब कि बेसिकली क्रिप्टो करेंसीज के अंदर करी है। और यहाँ पे आप सभी को दो टाइप के एज अ यहाँ पे फाउंडर देखने को मिलते हैं कि दोनों ही बहुत ही काबिल हैं। पहले जो है क्रिप्टो करेंसीज के बारे में प्रॉपर नॉलेज जानते हैं कि किस तरीके से एज अ डिसेंट्रलाइज नेटवर्क काम करता है, वेब थ्री क्या होता है, मेटावर्स क्या होता है, और उसके साथ जो दूसरी है वो बताएंगे बेसिकली किस तरीके से ह्यूमंस को एक साथ लेके चला जाए और किस तरीके से प्रॉपर ग्रोथ हो। तो मतलब ये है कि pi network के जो फाउंडर्स है बहुत ही ज़्यादा एज अ स्किल और एडुकेटेड है, जैसा कि उनके बारे में यहाँ पे लिखा गया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि pi network का जो फ्यूचर है कितना ज़्यादा ब्राइट है और कितना ज़्यादा सक्सेसफुल है। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देखो पाई के जो मर्चेंट्स हैं उनकी जो पेमेंट्स है किस तरीके से स्टार्ट कर दी गई है।
इस वाली फुटेज के अंदर आप ध्यान से देखो, प्रॉपर इन्होंने मर्चेंट को स्टार्ट किया है, प्रॉपर बैनर लग रखे हैं और यहाँ पे प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट हो रहा है। मतलब कि हर चीज़ नॉर्मल तरीके से लोगों को बताई जा रही है कि हाँ ये किस तरीके से यूज़ होता है और किस तरीके से आप माइन कर सकते हो जिनको नहीं पता। तो इसी वजह से लगातार आप देखते होंगे कि डेली बेसिस पे लोग जुड़ते जा रहे हैं pi network के साथ और इसका जो नंबर है डे बाय डे इंक्रीज होता जा रहा है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे कुछ प्रूफ्स है, यहाँ पे बेसिकली आप देख सकते हो कितने सारे ऐसा पाइनियर्स का वैलिडेशन कंप्लीट हुआ है और सबकी बात की जाए तो 99% के आसपास देखने को मिलती है एक्यूरेसी, कहीं पे हमें 100% देखने को मिलती है और कहीं पे हमें 98 देखने को मिलती है। मतलब कि जो एक्यूरेसी का रेट है बहुत ही अभी क्रिस्टल क्लियर है, क्योंकि pi network का जो एल्गोरिदम है कहीं ना कहीं बहुत बेहतरीन हो चुका है। जिनके अभी 3 से 4 अकाउंट्स नहीं हो पा रहे उनके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है, आई मीन वहाँ पे कोई इलीगल एक्टिविटीज़ हो सकती है, मतलब कि वो स्कैमर के अकाउंट हो सकते हैं, इस वजह से इसको रिजेक्ट किया जा रहा है। जैसा कि यहाँ पे आप देखो कि 99% की एक्यूरेसी है, जिसमें से 3486 के आसपास टोटल वैलिडेटर्स थे और 3459 के आसपास यहाँ पे आप देखो तो एज अ कंप्लीट हो चुका है और 9 ऐसे हैं जो रिजेक्ट हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होंगी और यहाँ पे बेसिकली आप देखो तो प्रॉपर 100% की भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है एक्यूरेसी। यहाँ पे आप सभी देख सकते हो किस तरीके से पाइनियर्स एज अ प्रमोशन कर रहे हैं और चाइना के अंदर अभी लाखों रुपए एज अ इन्वेस्ट किया जा रहा है इन सभी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए। और ऐसा एक ही कंट्री के अंदर नहीं है, बहुत सारी कंट्रीज के अंदर है। और यहाँ पे एज अ पाई के जो पेमेंट मेथड्स है, प्रोडक्ट्स है, प्रमोशंस है, वो स्टार्ट हो चुके हैं। जैसा कि यहाँ पे देखो ये जूस कोल्ड ड्रिंक की शॉप है, कॉफ़ी की शॉप है, यहाँ पे प्रॉपर 100% एक्सेप्ट किया जा रहा है। इतना बड़ा लोगो लगाया गया है, उसके साथ रोडों पे भी बड़े बड़े लोगो लगाए जा रहे हैं। तो आप सभी समझ सकते हो इन सभी चीज़ों को लगाने के लिए कितना पैसा लगता है। और उसके साथ यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स है उनकी भी पेमेंट को स्टार्ट किया गया है पाई के द्वारा। और ऐसा एक जगह नहीं है, बड़ी बड़ी जो बिल्डिंग्स है उसके अंदर भी इस चीज़ को 100% एक्सेप्ट किया जा रहा है। और जो भी आप फुटेज देख रहे हो ये सारी जो फुटेज है पाइनियर्स ने खुद ही पोस्ट की है। गाइस अब हम चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स की तरफ जो कि इंडिया से आ चुके हैं। जैसा कि आप सभी जानते हो दिल्ली एनसीआर के अंदर एज अ पाई को एक्सेप्ट किया जा रहा है एक टैक्सी द्वारा और बहुत सारी टैक्सीज है जो इस चीज़ को अभी एक्सेप्ट कर रही है। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे जो दिल्ली एनसीआर के अंदर ये आउटसाइड जो एज अ यूनिवर्सिटीज़ है वो भी इस चीज़ को सपोर्ट कर रही है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो ऋषिकेश की बेसिकली यूनिवर्सिटीज़ हैं और यहाँ के जो प्रोफेसर्स हैं, जो भी लोग हैं, इस चीज़ का प्रमोशन बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं। अब हम चलते हैं पेमेंट प्रूफ्स को लेके कि pi network का प्राइस क्या होने वाला है और अभी के टाइम में मार्केट में क्या चल रहा है। यहाँ पे हम दोनों चीज़ की बात करने वाले हैं, यूएस डॉलर्स के अंदर आपको क्या प्राइस देखने को मिलेगा और इंडियन करेंसी में आपको क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यूएस डॉलर्स के बारे में। तो यहाँ पे 89.7 सिक्स पाई की पेमेंट हुई है और यहाँ पे जो प्रॉपर सक्सेसफुल अमाउंट रिसीव हुआ है 350 के आसपास यूएस डॉलर से, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, और ये प्रॉपर पेमेंट यहाँ पे हुई है। और दूसरा हम देखें तो यहाँ पे 114 पाई के आसपास पेमेंट की गई है और यहाँ पे रिसीव हुआ है 447 के आसपास। मतलब बात की जाए इंडियन करेंसी के हिसाब से तो अच्छा खासा अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, मतलब कि थर्टी के के आसपास देखने को मिलता है, मतलब कि 30 से चालीस हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। दोनों का हम एज अ मार्जिन लेके चले तो। ओके, अब हम बात करते हैं इंडियन करेंसी में इसका क्या वैल्यूएशन आ रहा है और इंडिया में किस तरीके से लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं। यहाँ पे 82.45 पाई की पेमेंट हुई है और यहाँ पे रिसीव हुआ है अठारह हज़ार नौ सौ तीस रुपये और इनका नाम भी लिखा है अमनप्रीत सिंह करके है और यहाँ पे प्रॉपर इनकी सब कुछ डिटेल्स लिखी है, बैंक रेफरेंस क्या है, वॉलेट टी कब है और यहाँ पे डेट्स भी लिखी है, तो सारा कुछ यहाँ पे शो किया जा रहा है। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ, मतलब कि प्राइस को ही लेके बात कर रहे हैं। 335 के आसपास की यहाँ पेमेंट हुई है और यहाँ पे जो रिसीव हुआ है जो अमाउंट है बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट हमें देखने को मिलता है एक लाख चौंतीस हज़ार, ठीक है। और इनका यहाँ पे नेम भी लिखा है केशव कुछ करके है और यूसीओ बैंक से इन्होंने बेसिकली यहाँ पे किया है और यहाँ पे हल्का हल्का नंबर भी शो कर रहा है और ट्रांजैक्शन आईडी भी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। मतलब जो ट्रांजैक्शन है बेसिकली 100% है और यहाँ पे एक नहीं और भी ट्रांजैक्शन है, जैसा मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं 1 2 3 के हिसाब से है और यहाँ पे 34,510 के आसपास हमें यहाँ पे ट्रांजैक्शन देखने को मिलती है। और ये दूसरा बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा और यहाँ पे जो डेट है डेट्स भी लिखी है, ट्रांजैक्शन आईडी लिखी है, ठीक है, और कहाँ पे डेबिट हुआ सारा डिटेल्स यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। और ये जो ट्रांजैक्शन हुई है वो फ़ोन पे से हुई है और ऐसा एक नहीं है, बहुत सारे प्रूफ्स है। 240 के हिसाब से यहाँ पे अस्सी हज़ार आई सी आई सी बैंक और दूसरा हम लेके चले 189 और यहाँ पे बात करें बावन हज़ार नौ सौ कुछ और यहाँ पे कुछ और डिटेल्स है। ये अमेजॉन पेमेंट के थ्रू इसकी पेमेंट की गई है, ठीक है। तो बेसिकली आप सभी सोच रहे होंगे कि कितना रियल है कितना फेक है, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे ये हो सकता है कि बहुत सारे लोगों ने ट्रांजैक्शन की जो इमेज है बेसिकली जो ये इमेज है ली है, बट यहाँ पे ऐसा सिचुएशन में बोलना प्रॉपर सही भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने जो डेट्स की बात करें तो ऑलमोस्ट इनके हमें सेम देखने को मिलती है, ठीक है। मतलब कि जो डेट्स हैं उसी बिहाफ पे है जैसा कि है, मतलब कि 2 मार्च और यहाँ पर भी 2 मार्च के आसपास डेट शो की जा रही है और टाइमिंग की बात करें तो ऑलमोस्ट इसके आसपास की टाइमिंग है। तो मतलब ये है कि pi network का जो वैल्यूएशन है डिपेंड करता है कौन बायर है कौन सेलर है, और यहाँ पे जिस हिसाब से ट्रांजैक्शंस चल रही है ये एक बहुत ही हाई वैल्यूएशन पे कर रहे हैं pi network के कॉइन के बिहाफ पे। तो आप सब भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि pi network का क्या वैल्यूएशन है। और आज हमने एक दो नहीं बहुत सारी ट्रांजैक्शन देखी है जो आप सभी के सामने है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि सारी ट्रांजैक्शन 100% सही हैं। इनमें से कुछ ट्रांजैक्शन ऐसी हैं जो ठीक हो सकती हैं और बाकी ट्रांजैक्शन फेक भी हो सकती हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्रमोशन करने का तरीका भी हो सकता है। सो दोस्तों ये चीज़ मैंने यहाँ पे आप सभी को क्लियर करी और pi network ने ऑफिशियली बताया है कि जो प्राइस है वो डिपेंड करता है एज अ सभी पाइनियर्स पे किस हिसाब से कोई प्रोडक्ट का वैल्यूएशन होता है और किस हिसाब से आप उसको रिसीव करते हो। बेसिकली डिमांड एंड सप्लाई हम बात करें इकोनॉमिक टर्म्स में तो। ओके, अब हम चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे ये जो एज अ पाइनियर है उत्तराखंड के हैं और इन्होंने बेसिकली यहाँ पे पाई को माइन करते हुए फोटो शेयर की है। और उसके साथ और भी हम अपडेट्स की तरफ चले तो यहाँ पे पाई पे डॉट इंडिया करके आ रहा है, मतलब कि इंडिया के अंदर जो पाई की पेमेंट्स है उसको स्टार्ट कर दिया गया है। और एक ऐसे इंडियन है जिन्होंने बेसिकली पाई की पेमेंट के थ्रू केटीएम बाइक को परचेस किया है, जैसा कि इस वाली इमेज के अंदर आप देख सकते हो। ये इमेज बेसिकली पुरानी है बट ये चीज़ रियल है, मतलब कहीं कहीं पे इन सारी चीज़ों की पेमेंट्स आप सभी को देखने को मिलती है। और इस वाली फुटेज के अंदर आप देखो pi network के बहुत सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, मतलब कि प्रोडक्ट्स तो हैं, यहाँ पे जो पाई का लोगो लगाया जा रहा है और इन सभी की जो पेमेंट्स हैं ना कि कैश में, ना कि यूएस डॉलर्स में, ना कि रुपीज़ में, सिंपली पाई के मेथड में, पाई के कॉइन के थ्रू रिसीव की जा रही है। और इसकी जो ग्रोथ है तेजी से बढ़ती जा रही है। और यहाँ पे जो दूसरा अपडेट आ चुका है दिल्ली हरिद्वार से आ चुका है, जैसा कि पाई रेस्टोरेंट एंड बार करके है। प्रॉपर आप यहाँ पे लोगो देख सकते हो, प्रॉपर यहाँ पे नेम देख सकते हो, आर आर सिनेमा करके है। और इतना बड़ा इन्होंने रेस्टोरेंट खोला है जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव है। और यहाँ पे आप इंटरनली भी लोगो देख सकते हो और बाकी सब डिटेल्स यहाँ पे आप सभी के स्क्रीन के सामने है। तो धीरे धीरे हो क्या रहा है कि इंडिया के अंदर आप सभी ने देखा किस हिसाब से स्पीड बढ़ चुकी है, चाइना के अंदर भी स्पीड बढ़ चुकी है, फिलीपींस के अंदर भी इस सब चीज़ की स्पीड बढ़ चुकी है। और जितने भी अलग अलग लोग हैं, मतलब कि जितने भी एक्सपर्ट्स हैं पूरे इंटरनेशनल लेवल के जो ब्लॉकचेन, क्रिप्टो करेंसीज, मेटावर्स के बारे में जानते हैं, इन सभी की यहाँ पे ऑफिशियल मीटिंग्स भी हो रही है। और pi network जो है बहुत सारी जो वर्ल्ड की क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं, ब्लॉकचेन्स हैं, वेब थ्री है, इन सभी के अंदर फीचर हो रहा है। मतलब कि फीचर इसीलिए हो पा रहा है क्योंकि pi network बहुत सारी एक्टिविटीज़, बहुत सारी एप्लीकेशंस या बहुत सारे अच्छे रिकॉर्ड्स क्रिएट कर रहा है। और pi network एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी अभी के टाइम में बन चुकी है जिसके पास एक यूज़र बेस की हम बात करें तो बहुत ज़्यादा हो चुका है, जो कि आप सभी जानते हो कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा as a crypto currency mining करने वाले या क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्ट करने वाले लोग हैं पूरे वर्ल्ड में से। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं ओपन मेननेट के बारे में। सबसे बड़ी समस्या केवाईसी को लेके, जैसा कि आप सभी को पता है, बट pi network ने अभी एक अनाउंसमेंट किया है जहां पे बताया है कि पाई की जो केवाईसी है वो दोगुनी हो चुकी है पहले से। मतलब कि बहुत सारे पाइनियर्स को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, बट बहुत सारे पाइनियर्स ऐसे हैं जो बोलते हैं हमें कोई भी रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिला, हमारे स्टेप्स कंप्लीट नहीं हो रहे, हमारे एज अ नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, हमारे चीज़ें अपडेट नहीं हो पा रही, तो हम एज अ केवाईसी से प्रॉपर खुश नहीं है क्योंकि हमें प्रॉपर केवाईसी कंप्लीट नहीं हो पा रही, कुछ ना कुछ स्टेप्स में अटक जा रही है। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास कोई नोटिफिकेशन भी नहीं आया। तो यहाँ पे pi network ने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की है, जो कि लीगल डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करने का काम किया है। और अभी के टाइम में जिस तरीके से pi network वायरल हो रहा है आई मीन पॉपुलर हो रहा है, उस सिचुएशन में बहुत सारे pi network के fake as a scammers accounts create कर रहे हैं। और वहाँ पे फेक डॉक्यूमेंट्स बना के उन सभी अकाउंट्सों को एज अ वेरीफाई करा के केवाईसी कंप्लीट किया जा रहा है, जिससे कि वो एज अ ओपन मैनेज का पार्ट बन पाए और वो फेक तरीके से पाई के कॉइन को बहुत ज़्यादा माइन कर पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप सभी सोचो, अभी 2000 एज अ बाईस के अंदर, पिछले साल की बात करूँ, एज अ 29 दिसंबर को, उसी दिन पाई के डिफरेंट डिफरेंट कॉइन्स को अलग अलग रियल एक्सचेंजेस पे लिस्ट किया गया था। और ये शॉकिंग बात हो जाती है क्योंकि पाई की परमिशन के बिना पाई के कॉइन आ चुके हैं और पाई को बेसिकली कुछ घंटों तक पता नहीं था। और उसके बाद जब उसको पता लगा तो पाई ने बोला कि इन सभी एज अ कॉइन्स को हटा दो, बेसिकली ये प्रॉपर फेक कॉइन्स है। और एक्सचेंजेस ने, जो कि रियल एक्सचेंजेस है, उन्होंने बोल दिया कि नहीं, हम एक्सचेंज मतलब कि हटा नहीं सकते। बेसिकली प्रॉपर रिस्पॉन्स ही नहीं किया। और अभी भी आप जानते हो कि कॉइन मार्ट कैप पे भी pi network का कोई ना कोई प्राइस शो कर रहा है, जो कि 40-50 यूएस डॉलर्स है। और अलग अलग जो एक्सचेंजेस है, यूबी ग्लोबल, सीईएक्स और भी डिफरेंट एक्सचेंजेस है, वहां पर भी आपको पाई का प्राइस देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं जो लोग नए आ रहे हैं, जिनको कुछ नहीं पता, वो सोचेंगे यार पाई का प्राइस तो यहाँ पे शो कर रहा है, तो यहाँ पे हम ट्रेडिंग को स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप सभी ये गलती ना करें, क्योंकि पाई ने ऑफिशियल कोई ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं करी है और ना ही पाई ने कोई ऑफिशियल अपना प्राइस बताया है। तो इस वजह से पाई चाहता है जो भी अकाउंट वेरीफाई हो वो एक्चुअल अकाउंट्स को वेरीफाई किया जाए, जिससे कि जिन्होंने अपनी मेहनत से पाई के कॉइन को माइन किया है उन सभी की कंप्लीट हो पाए। यहाँ पे एल्गोरिदम करता क्या है, जो स्कैमर्स है कहीं ना कहीं वो भी बहुत स्मार्ट है। जैसे पाई का जो सिस्टम चीज़ें मांगता है, उसको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, उसको ये ये चीज़ें चाहिए, तो स्कैमर्स वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं और उनका अकाउंट वेरीफाई होता है। जब तक पाई को पता लगता है कि इन्होंने बहुत सारे as a scam accounts, fake accounts को वेरीफाई करा लिया है, तो इस वजह से ये हर अकाउंट के अंदर कोई भी गड़बड़ी दिखती है तो उस अकाउंट को पेंडिंग कर देते हैं। उसको वो पर्सनली देखते हैं कि क्या क्या ये सही है, क्या क्या गलत है। इस वजह से जो रियल अकाउंट्स है उनको भी रोक दिया जाता है। स्कैमर्स के अकाउंट रुके, आपके अकाउंट रुके, क्योंकि पहले से थोड़ी पता है कि कौन सा अकाउंट सही है, कौन सा अकाउंट गलत है। इस वजह से आपके अकाउंट में ज़्यादा टाइम लगता है और स्कैमर्स जो है उनके अकाउंट को रोकने के चक्कर में आपके अकाउंट में टाइम लगता है, इसीलिए केवाईसी कहीं ना कहीं डिले होती है। और बात की जाए ओपन मैनेज के बारे में, तो ओपन मैनेज आप सभी को देखने को मिलेगा जून के महीने में, और ये बहुत बड़े चांसेस हैं क्योंकि उसी महीने के अंदर पाई डे टू है और वो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाला है और हमारे पास 60 डे का टाइम है और इसके बीच में प्रॉपर सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी, I hope so. सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। अभी तक वीडियो पे बने हुए तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर दबा देना। सो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।